Awakening with Brahma Kumaris.
नमस्कार, स्वागत करते हैं आप सबका Awakening विद BrahmaKumaris में। Depression, क्या ये कोई बीमारी है या फिर हमारे मन का वहम? क्या Depression मुझे आपको हो सकता है? क्या Depression एक कॉमन बीमारी है, एक कॉमन प्रॉब्लम है, या हम ऐसे ही डिप्रेस्ड फील करते हैं? ज़रा सा लो हुए तो हम डिप्रेस्ड हो जाते हैं। ये कई सारी बातें हैं जो कहीं ना कहीं एक सवाल के रूप में कभी ना कभी हमारे दिमाग में उपजती हैं और फिर उसके सल्यूशन भी तलाशने की कोशिश की जाती है। इस श्रृंखला में हमने ये जाना कि Depression वाकई एक बीमारी के रूप में सामने आ रहा है और इसका इलाज भी संभव है। कई तरह के उपाय हैं, कई तरह के इलाज पॉसिबल हैं, चाहे वो मेडिसिन से हो, चाहे वो साइकोथेरेपी से हो, या फिर कई बार जब ज़्यादा सीवियर केसेस हो जाएं तो इलेक्ट्रिक शॉक्स भी दिए जाते हैं। किस तरह के ये इलाज हैं, आज इस पर कुछ और चर्चा करते हैं और इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं जाने माने psychotherapist doctor Girish Patel. Doctor Girish Patel, आपका स्वागत।
नमस्कार।
नमस्कार। और हर बार की तरह हमारे साथ हैं ब्रह्मा कुमारी सिस्टर शिवानी, आपका भी स्वागत।
ओम शांति।
ओम शांति। डॉक्टर पटेल, अगर हम याद करें तो पीछे हमने जो छोड़ी थी बात वो ये थी कि आ, तीन तरह की ट्रीटमेंट्स हैं जो Depression की इस वक्त संभव है। उसमें सबसे पहले आपने बात की थी ड्रग्स से, जो कि बहुत इम्पॉर्टेंट हो जाती है, बहुत ज़रूरी है। कई मिथ्स हमने दूर की थी जो ड्रग्स से जुड़ी हुई थी कि दवाइयाँ लेना कितना ज़रूरी है और अगर दवाई सही वक्त पर नहीं लेते हैं तो it can actually severe cases में lead to suicide also.
Also
So इतना ज़रूरी हो जाता है ड्रग्स या दवाई लेना। आज थोड़ा सा और उसके ऊपर बात करते हैं कि आ, कई सारी बातें तो हमने कर ली हैं, लेकिन बात ये आ जाती है कि कितना लंबा इलाज करना चाहिए, क्योंकि कई बार हम ये सोचते हैं कि चलिए आपने कहा था कि ढाई से तीन महीने तो क्लिनिकली बहुत ज़रूरी ही है, उसके बाद क्या हमें लाइफ लॉन्ग ही वो दवाई लेनी पड़ेगी या फिर इलाज जो है वो संभव है, या हम अपने आप ही मान लेते हैं कि नहीं हम अब ठीक हो गए हैं?
लाइफ लॉन्ग तो लेने की ज़रूरत नहीं है। जो हम लाइफ लॉन्ग की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है।
अच्छा, किसी भी Depression में नहीं ज़रूरत है।
नहीं, जो गलतियां हैं उसके भी मैं आपको बताऊंगा कि भी क्या गलती हम करते हैं। वास्तव में जैसे कहा कि उसे हर पाँच छः दिन में मेडिसिन को बढ़ाते बढ़ाते एक क्लिनिकल डोज पर आना पड़ता है कि जब केमिकल जो इम्बैलेंस हुआ है वो ठीक होने लगे, और वह जब एक क्लिनिकल डोज पर आ गए फिर दो ढाई मास में उसकी परफेक्ट इफेक्ट हो जाती है, जो पॉजिटिव इफेक्ट होनी चाहिए।
हम्म।
अब अच्छा साइकेट्रिस्ट है उसे कम करना प्रारंभ करेगा कि हर बीस दिन या एक मास में थोड़ी-थोड़ी वो मेडिसिन को कम करता जाएगा।
और फिर एक छोटा सा डोज जिसे मेंटेनेंस डोज कहा गया है, वो बहुत ही मामूली होता है। वो एकदम जो मामूली डोज है उसे कम से कम एक साल लेना चाहिए।
अच्छा, ये जो जब हम इस पे पहुंचेंगे वो कितना टाइम हो जाएगा? वो छः महीने भी हो सकता है।
नहीं, वो करीब ढाई मास वो उन्हें वहां तक पहुंचेंगे या पंद्रह बीस दिन में पहुंचेंगे, फिर ढाई मास और फिर उसे स्लोली कम करना चाहिए।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
बोले कुछ ऐसे किस्से हो सकते हैं कि जहां पर एक मेडिसिन ने काम नहीं किया तो उन्हें मेडिसिन को बदलने की ज़रूरत पड़े, परंतु अगर आप सचमुच रिलीजियसली साइकेट्रिस्ट को फॉलो कर रहे हैं, उनकी मेडिसिन ले रहे हैं, तो यह एक जो सिस्टम है वो काफ़ी है।
हम्म।
अब गलती कहाँ होती है कि एक तो पेशेंट अपने आप मेडिसिन को कम कर देते हैं, और जैसे ही आपको पता चला ना कि भाई ये साइकेट्रिस्ट के मेडिसिन ले रहे हैं, कहेंगे एस्ट्रोलॉजर के पास जाओ, है ना, वो क्या कहते हैं कि भाई ये विधि करा लो, हाँ फलाना भुआ है वो ये विधि करता है उससे ही तुम, और देखा है मैंने सिक्सटी सेवेंटी परसेंट लोग आठ दस दिन के बाद वो मेडिसिन बंद कर दे, फिर सेकंड अटैक आता है तो फिर से जाएंगे साइकेट्रिस्ट के पास।
हम्म। <laughs> हम्म। हम्म। अच्छा, सबसे बड़े फ़ख्र से ये कहा जाता है कि मैंने तो दवाई बंद कर दी, मतलब मुझे, मैं तो दवाई भी नहीं खा रहा हूँ, दवाई भी नहीं खा रही हूँ मैं, अब तो मैं बिल्कुल ठीक हूँ, लेकिन कहीं ना कहीं वो ठीक नहीं हुए होते।
हम्म, हाँ जी, हाँ नहीं है, हाँ। और जब अभी सेकंड अटैक आए तो सेकंड अटैक में अब ठीक होना मुश्किल है, फर्स्ट से सेकंड में ज़्यादा मुश्किल है, थर्ड में और मुश्किल है, और अगर फोर्थ अटैक आ गया तो फिर तो बस फिर नाइन्टी परसेंट ठीक नहीं हो सकते।
हम्म। हम्म।
अटैक मतलब अटैक।
हम्म, मतलब रिपीट हो, जिसको कहें ना कि रिलैप्स कहेंगे कि भी एक बार आप डिप्रेस हुए, आपने कुछ समय मेडिसिन ली, थोड़े अच्छे हुए, आपने छोड़ दी कोई भी कारण से, दस पंद्रह दिन के बाद फिर से डिप्रेस्ड हो गए, फिर से साइकेट्रिस्ट के पास गए, उसने और कुछ मेडिसिन दी और फिर से आप ठीक हुए, फिर से आपने कुछ समय ली, उसको छोड़ दी, और ऐसा अगर जिसको रिलैप्स भी कह सकते हैं कि भी दोबारा बीमारी होनी।
हम्म। लॉन्ग टर्म, लॉन्ग टर्म इसके इम्पैक्ट क्या हैं depression के? एक्चुअली हम ये तो मान लेते हैं हार्ट की प्रॉब्लम अगर आ गई, हार्ट की हम दवाई रिलीजियसली लेते रहेंगे, डायबिटीज़ है तो डायबिटीज़ की दवाई रिलीजियसली लेते रहेंगे, ब्लड प्रेशर है उसकी सुबह उठ के दवाई ले लेंगे, थायराइड है उसकी दवाई लेंगे, लेकिन depression की दवाई क्योंकि हम उसे लॉन्ग टर्म, अ, उसके जो इम्पैक्ट्स हैं या फिर फिजिकल इम्पैक्ट इतने शायद नहीं नज़र आते हैं, तो वो इम्पैक्ट क्या है अगर हम मेडिसिन नहीं लेते हैं, ये बार बार अटैक्स जो आएंगे, how will it you know affect my body?
हाँ, Depression में जो हम अगर ठीक से ट्रीटमेंट नहीं करते हैं तो एक तो वह बीमारी है वह लंबे समय तक चलेगी, उसके अंदर विकृति भी आ सकती है।
जिसको कहा है डिप्रेसिव साइकोसिस, कि पागलपन भी आ जाए, Depression के साथ साथ भी पागलपन की जो और भी बुरा है।
हम्म।
और पहले भी हम चर्चा कर चुके हैं कि वह सुसाइड तक की अगर नौबत आ गई तो बहुत ही मुश्किल हो सकता है।
हम्म।
तो इसके कारण ठीक से ट्रीटमेंट लेना बहुत ही ज़रूरी है।
तो लाइफ के ऊपर भी एक्चुअली अगर हम शिवानी देखें तो कभी जब हम हार्ट की बात करते हैं तो हम इसलिए दवाई खाते हैं कि हमें पता है भाई हमारा दिल रुक गया तो सब रुक जाएगा। तो यहाँ पे भी तो कहीं ना कहीं लाइफ के ऊपर हमारी पूरी पूरा जीवन जो है जो हम जी रहे हैं उसके ऊपर आ सकती है बात।
और और बीमारियां भी जो आपने बताया ना कि भी अगर लंबा समय Depression चले तो आपको हार्ट का प्रॉब्लम होने की संभावना भी बढ़ सकती है।
हम्म।
लंबा समय Depression चले डायबिटीज़ हो सकता है, नहीं बैक के प्रॉब्लम, कैंसर तक हो सकता है, क्योंकि आप अपनी फीलिंग्स को सप्रेस सप्रेस कर रहे हैं लंबा समय।
हम्म।
तो उसकी जो ट्रीटमेंट अवेलेबल है और जो सेफ है वो हमें ठीक से करना बहुत आवश्यक है।
I think that is very important की
क्योंकि सिंपल बीमारी का इलाज नहीं किया तो वो इतनी बड़ी बीमारी का फिर रूप ले लेगी ना जो।
हम्म। और कहीं ना कहीं कॉम्प्लिकेटेड होती जाएगी। आपने कहा था
मतलब और बीमारियां होने की संभावना बढ़ जाएगी, इसके कारण नहीं होगी, क्योंकि Depression भी एक स्ट्रेस है बहुत बड़ा, तो स्ट्रेस से होने वाली जो बीमारियां हैं वह होने की संभावना बढ़ जाएगी।
जी। Stress also leads to depression. हमने जब कारणों की बात की थी तो जो लाइफस्टाइल हमारा है, इतना स्ट्रेसफुल लाइफस्टाइल है, वो भी Depression की तरफ ले जाता है।
डेफिनेटली, हाँ हाँ हाँ, नहीं डेफिनेटली, हाँ हाँ हाँ, ये विशियस सर्कल है कि स्ट्रेस Depression करेगा, Depression से आपकी स्ट्रेस बढ़ेगी।
हाँ। हम्म। अच्छा डॉक्टर साहब, हम इस पे थे कि जब इलाज कर रहे हैं, आपने ढाई से तीन महीने तक अपना एक प्रॉपर क्लिनिकल डोज ली ली उस उस लेवल पे लिया, उसके बाद आपने कहा था कि धीरे धीरे कम करते जाना चाहिए, तो वो कम करना और उस वक्त वो दवाई लेना, कई बार लगता है कि पॉइंट टू फाइव एम जी की गोलियां ना ही लो तो चलो रहने देते हैं, you know कोई बात नहीं, चलो ठीक है, क्योंकि पॉइंट टू फाइव एम जी तो ये यही होगा ना, इतना ही होगा छोटा सा।
लेवल, हाँ। हाँ जी, हाँ हाँ हाँ।
तो क्या वो कितना इम्पोर्टेंट है वो एक साल जो आपने कहा कि वो थोड़ी सी मात्रा में भी लेना, जिसे आप कह रहे हैं कि सर्वाइविंग के मतलब उसको एक मेंटेन करने के लिए।
एक तो क्योंकि वो केमिकल्स को मेंटेन करना है।
हम्म।
इससे पहले एक बात बता दूं कि एक दिन भी मिस नहीं करनी चाहिए।
अगर हो जाए तो?
तो क्या होगा कि केमिकल आपके स्लोली बिल्टअप हो रहे हैं, आपने एक दिन नहीं ली फिर से डाउन आ गए, तो फिर से उस केमिकल को बिल्टअप करने को और आपको ज़्यादा टाइम लगे।
हम्म। नहीं तो फिर अगले दिन डबल डोज तो ना ले लें।
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं ले, हाँ बस ना no, that is very wrong right ना, फिर उसकी साइड इफेक्ट भी हो सकती है।
हम्म, ये ये these are the things which people. Hmm. Hmm.
ये संभव है कि आपको डॉक्टर ने कहा है कि भी सोने से आधा घंटा पहले ही आप मेडिसिन को लेना, बाई चांस आप भूल गए, आपको रात को दो बजे याद आया तो बोले दो बजे भी ले लो, अच्छा नहीं है, लेकिन फिर भी क्योंकि आपने थोड़े समय के बाद लिया है तो वो केमिकल्स की जो पॉजिटिव इफेक्ट होनी चाहिए वो पॉजिटिव इफेक्ट स्लोली होगी।
तो अगले दिन फिर उसी टाइम पे लेना चाहिए?
हाँ, उससे फिर उसी टाइम पर ले हम, और मिस ना करें। डबल डोज तो बिल्कुल नहीं लेना है, that will be still more harmful. और अब बात आई कि भी वह कैसे छोड़े। सबसे अच्छा था कि डॉक्टर को डिसाइड करने दो, आप अपने डॉक्टर नहीं बनो। फिर भी एक जनरल आइडिया जो देना मैं चाहता हूँ कि एक बार आपको बिल्कुल अच्छा हो गया, ढाई तीन महीने तक सचमुच आप Depression से बाहर आ गए, एकदम नॉर्मल हो गए, आपको लग रहा है जैसे मुझे अभी कोई बीमारी नहीं है, फिर आप स्लोली स्टार्ट करते हैं डॉक्टर कि भी हर मास में या बीस दिन में स्लोली वो डोज को कम करते हैं। और एक जो फिर मेंटेनेंस डोज आएगा वह मेंटेनेंस डोज कम से कम एक साल लेना चाहिए।
हम्म।
और फिर भी एक तो एक्सपेरिमेंट करना है वास्तव में, कुछ लोगों को और भी दो तीन साल भी आवश्यकता हो सकती है, लेकिन तब हम छोड़ सकते हैं।
तब वो बहुत मिनिमल होती है आखिर।
हाँ, और उसके बीच में फिर और चीजें भी करो, जैसे Meditation करो, है ना, जीवन शैली को परिवर्तन में लाओ, पॉजिटिव थिंकिंग करो, रिलैक्सेशन करो, हाँ psychotherapy भी करो।
हम्म। And maybe psychotherapy, this will be the time when psychotherapy will help. Doctor साहब, अब ड्रग्स को तो हमने काफ़ी डिटेल में जाना।
और एक बात मैं बताना चाहता हूँ इसमें जो लोगों में मिथ है और कई लोग पूछते हैं ये कि भी क्या मेडिसिन कभी बंद नहीं हो सकती है, तो जो यंग है उनके लिए तो हम कहेंगे कि भी मेडिसिन जरूर बंद करो, ठीक से लो और फिर बंद करो।
जी। हम्म। हम्म।
अंत में थोड़े समय दिक्कत भी हो सकती है छोड़ने पर, लेकिन फिर वह हमारी जो ब्रेन केमिस्ट्री है वो एडजस्ट हो जाती है, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। ओल्ड एज का जहाँ सवाल है, मैंने कहीं देखे जो बूढ़े पेशेंट है, सेवेंटी ईयर्स के, सेवेंटी फाइव ईयर्स के है, मेडिसिन लेने से वो एकदम नॉर्मल है, लेकिन फिर भी उनके मन के अंदर एक भूत सवार होता है कि ये छोड़नी है, छोड़नी है। तो उनको मैं कई बार कहता हूँ कि भाई कितना जीना है अभी आपको, अगर आपको बीस तीस साल भी जीना है तो इससे कोई सीरियस प्रॉब्लम नहीं होनी।
हम्म। अच्छा, और सबसे बड़ी बात, खुद को भी तो नहीं पता होता कि हमने कितना लंबा जीना है अभी।
नहीं, सोच भी लो। और सिर्फ मेडिसिन की जो थोड़ी सी इफेक्ट है, कोई ज़्यादा साइड इफेक्ट नहीं, कि जो उनकी क्रिएटिव एबिलिटीज है, इनोवेटिव पावर्स है, हो सकता है कि सब मेडिसिन नहीं, कुछ मेडिसिन की इनोवेटिव पावर्स, क्रिएटिव एबिलिटी पर थोड़ी सी पाँच दस परसेंट इफेक्ट हो सकती है।
हम्म। हम्म।
इसलिए यूथ को एडवाइस देंगे कि आप इसके थोड़ा सा Purusharth करिए और प्रॉपर उसका जो रूट कॉज है वो भी दूर करना चाहिए।
हम्म।
रूट कॉज दूर हो गया तो फिर वो मेडिसिन को बंद करने में मुश्किलात नहीं होगी।
डॉक्टर साहब, यहाँ आपने जब कहा कि ओल्ड एज के जो लोग हैं उनको तो कंटिन्यू कर, कर ही सकते हैं, वो करनी ही चाहिए अगर ज़रूरत है।
अगर आवश्यकता है, ये भी नहीं, अगर वो छोड़ सकते भले छोड़िए, लेकिन आप समझते हैं भी छोड़ने पर आपको सीरियस प्रॉब्लम हो रहा है और मेडिसिन से आप एकदम नॉर्मल जीवन जी रहे हैं, तो स्मॉल डोज में लेने में आपको डिफिकल्टीज नहीं।
यहाँ लेकिन एक और क्लैरिफिकेशन ये चाहेंगे कि अगर हम depression में हैं और ऐसे में हम कोई योगा या Meditation की जो बात आप कह रहे हैं कि वो that really helps, वहाँ पर जाते भी योगा करते हुए ख़ासकर या इस तरह के फिज़िकल एक्टिविटी में जाने के बाद लोग अक्सर छोड़ देते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
वो ये सोचते हैं कि अब तो हम ठीक ही हो जाएंगे ये सारी क्रियाएं करके।
हाँ जी।
क्या वो छोड़ना चाहिए?
नहीं नहीं, बहुत अच्छा कनुप्रिया जी, एकदम पावरफुल ये प्रश्न है आपका, जिसको मैं कहता हूँ फीलिंग गुड।
हम्म
जब व्यक्ति योग आसन आदि करता है ना, उसको अच्छा लगता है और वो सोचता है कि अभी मैं दवाई को छोड़ दूं, तो वह डेंजरस चीज है।
हम्म
ये केमिकल्स एकदम कम हो जाएंगे और सीरियस प्रॉब्लम होगा। छोड़ भी आप सकते हैं एक बार आपने अगर प्रॉपर जो ड्यूरेशन महीने का, तीन महीने का ड्यूरेशन, वह दवाइयाँ ले ली आपने, आप एकदम नॉर्मल है, फिर जो मेंटेनेंस डोज आपका है वो भले दूसरे पेशेंट को हम कहते हैं एक साल के बाद बंद करो, आप ट्राई कर सकते छः मास के बाद भी करो। अगर आप उससे आप बिल्कुल नॉर्मल रह रहे हैं तब तो ठीक है, परंतु अगर नहीं रह पा रहे हैं तो जरूर लेनी चाहिए और तुरंत लो, फिर रुको नहीं, फिर से Depression सेट हो जाए तब तक रुको नहीं।
कई बार सेंटर
बिल्कुल।
कई बार सेंटर पे भी कुछ भाई बहनें आते हैं, सोचते हैं Meditation करने से अच्छा लग रहा है, तो Meditation you know meditation करने के बाद दवाई अपने आप छोड़ देते हैं।
हाँ जी,
वो भी शायद खुद नहीं छोड़नी चाहिए ना।
हाँ, वो तो डॉक्टर को पूछ को ही, हाँ
डॉक्टर से, क्योंकि कहीं ना कहीं जो इम्बैलेंसेस क्रिएटेड हैं, इवन if वो Meditation से अगर ठीक हो रहे हैं तभी वो इम्बैलेंस तो है ही
हाँ, लेकिन फिर भी एक ट्रीटमेंट तो फिनिश कर लेनी चाहिए ना।
जो चल रहा है पूरा प्रोसेस।
तो हम यही रेकमेंड करेंगे कि आप डॉक्टर जैसे कहें।
की एडवाइस से ही करिए,
और जैसे कि आपने कहा था कि साइकियाट्रिस्ट जो जो आपका डॉक्टर है उस पर हंड्रेड परसेंट फेथ रख के ही हमें अपना इलाज कर, जैसे हम अपने हार्ट के डॉक्टर हैं या हमारे कोई और प्रॉब्लम चल रही है, इवन जनरल फिजिशियन है, उसके ऊपर भी तो हंड्रेड परसेंट फेथ रखते हैं।
रखिए, फिर रखते हैं
वो कहते हैं इतनी एंटीबायोटिक खानी है, इतनी चाहे कितनी भी हालत ख़राब हो, आप वो पाँच दिन का कोर्स ख़त्म करेंगे ही।
ही, हाँ
I have seen really you know people they saying कि आपको पाँच दिन की दवाई खानी है, चाहे आप बीच में ठीक हो जाएं, लेकिन वो पाँच दिन का एंटीबायोटिक का कोर्स कंप्लीट करना ही है, और I think वो हर कोई करता है।
करना ही है।
तो फिर इसको भी पूरे कोर्स को करना ज़रूरी हो जाता है। एक और मिथ, आज हम मिथ्स को दूर करने की कोशिश कर रहे हैं, खासकर depression जो जैसा मुद्दा है, उसमें जब यंगस्टर्स में depression की बात आती है तो चाहे वो लड़कियां हों या लड़के, पेरेंट्स के दिल में एक बहुत ये, क्योंकि हम साइड इफ़ेक्ट्स की बात कर रहे हैं कि अगर दवाई देंगे तो उसके बाद ये नॉर्मल लाइफ नहीं लीड कर पाएंगे, इतने साइड इफ़ेक्ट्स हो जाएंगे तो you know चाहे वो अभी इलाज कर रही है, चाहे वो कॉलेज में पढ़ते हैं, तो उनकी you know marriage के बाद कंसीव करने में, प्रेगनेंसी में ये प्रॉब्लम्स आ सकती हैं।
हाँ जी,
यहाँ हम ये चाहते हैं that how does it does it really affect?
ये भी मिथ ही है वास्तव में, बल्कि कुछ मेडिसिन इफेक्ट करती है, मेंस्ट्रुअल साइकिल पर कुछ मेडिसिन इफेक्ट कर सकती है, प्रेगनेंसी में कुछ मेडिसिन नहीं देनी है, तो वो डॉक्टर जानता है अच्छे से।
हम्म नहीं, पर वो तो उस वक्त पे है ना कि जब वो ड्यूरिंग प्रेगनेंसी वो मेडिसिन नहीं देनी है, लेकिन अगर कोई बच्ची या जो व्यक्ति है वो कॉलेज में पढ़ रही है या उस दौरान उसको वो Depression में है।
हाँ जी, नहीं तो कोई तकलीफ नहीं है, वास्तव में मेडिसिन देनी ही चाहिए।
हम्म।
और अगर कोई थोड़ी सी साइड इफेक्ट हो रही है तो बहुत अच्छी नई दवाइयाँ हैं जो डॉक्टर उसको चेंज भी करेंगे। तो इस हाँ और यूथ में तो देनी चाहिए, क्योंकि यूथ में कई बार सिम्टम्स अलग प्रकार के होते हैं और इसके कारण यूथ में अगर उनको ज़रूरत है तो सही ड्यूरेशन के लिए अवश्य ही उनको हम दवाइयाँ दें।
और लॉन्ग टर्म इफेक्ट तो नहीं होते ना उनके। हम्म।
और एक मिथ है वास्तव में, है ना, प्रेगनेंसी के दौरान भी कुछ मेडिसिन है वो दे सकते हैं।
हम्म। तो चलिए ये पूरा एक यहाँ एक ये कंप्लीट चैप्टर ये होता है कि दवाइयाँ ज़रूरी हैं कहीं ना कहीं किसी मोड़ पर अगर depression में हैं आप, और कुछ देर के लिए ही चाहिए, ज़रूरी नहीं है कि हमें लॉन्ग टर्म ही करना है। मेंटेनेंस के लिए अगर साल भर है तो दैट्स ओके, लेकिन उसके बाद हम एक बेहतर ज़िंदगी, जो एक बोझ लेके हम depression का चलते हैं, उससे बाहर निकल सकते हैं। अब हम शॉक की बात करते हैं कि शिवानी बहन ने भी उस टाइम पे, उस वक्त जब बात हो रही थी कि शॉक ट्रीटमेंट पे होता है, इलेक्ट्रिक शॉक्स या कन्वर्जन्स जिसे कहते हैं जो दिया जाता है, फिल्मों में अगर हम देखें तो वो एक सबसे ख़तरनाक चीज़ होती है, किसी को टॉर्चर करना है तो शॉक्स दिए जाते हैं।
मतलब ये ना
How important they become at times?
है ना, सबसे पहले मैं क्लैरिफाई कर, ये शब्द बड़ा डरावना है और ये शब्द सही भी नहीं है, नहीं, इसका उपयोग नहीं करना चाहिए।
Hmm
वास्तव में जो इसका नाम है, जिसको कहा है ईसीटी, है ना, इलेक्ट्रो कन्वल्सिव थेरेपी, कि जैसे हमको फिट्स आते हैं, किसी को कन्वल्जन्स आते हैं नेचुरली, वह इलेक्ट्रिकली इंड्यूस किए जाते हैं और उसके द्वारा ट्रीटमेंट होती है। एक तो कि भी वह रेयर है, आज वर्तमान समय इतनी अच्छी अच्छी दवाइयाँ हैं कि वह रेयरली आवश्यकता पड़ती है। कहेंगे कि भाई हज़ार या दो हज़ार पेशेंट में एक आध किसी को उसकी आवश्यकता पड़े, बार बार उसकी आवश्यकता नहीं है। और अच्छा साइकियाट्रिस्ट पहले तो सभी दवाइयों का प्रयोग करेगा, अगर एक नहीं हुई तो सेकंड जनरेशन की अच्छी दवाई है, थर्ड जनरेशन की है, उसका भी प्रयोग करेगा। और अगर कोई भी दवाई काम नहीं कर रही है तभी वो ईसीटी का सहारा लेगा।
hmm
और दूसरा एक होता है कि भी जिसमें सीरियस सुसाइडल टेंडेंसी है, कि भी किसी भी क्षण ये आत्महत्या कर लेगा, और ऐसे किस्से हुए हैं यहाँ तक कि वो साइकियाट्रिस्ट के क्लिनिक में गए हैं, रिलेटिव्स बैठे हैं, पेशेंट ऊपर टेरेस में गया, उसने जंप लगाई।
hmm hmm
तो जहाँ पर ये पता है कि भी इनको मैनेज करना बहुत मुश्किल है, वहाँ कुछ किस्सों में ईसीटी कार्य कर सकती है।
does
और अब ये जो ट्रीटमेंट है वो डिफरेंट है, जैसे आपने वो शॉक ट्रीटमेंट, वो लोग डरते हैं उससे।
hmm
अब जो ये ट्रीटमेंट दी जाती है, पहले तो मैंने कहा रेयर है, it's may be thousand two thousand patient में एक आध को ज़रूरत पड़े। और दूसरी बात है कि अब जो देते हैं, जैसे हम ऑपरेशन के लिए बेहोश करते हैं, ऐसे एनेस्थीसिया देने के बाद, और अब जो नए मशीन्स आए they are so safe, कि जिसमें जो कन्वर्जन्स भी है ना, देर आर डिफरेंट वेज ना, इट्स अ टेक्निकल थिंग्स के शायद सब समझ नहीं पाएंगे, तो they are really really safe.
हम्म।
तो अगर आवश्यकता हो तो उसका भी पूरा सेट होता है कि हमें अराउंड 8 ई सी टीज की अधिकतर आवश्यकता पड़ती है, तो उस अनुसार वह भी जो depression के पेशेंट में ज़रूरत है और डॉक्टर सजेस्ट कर रहे हैं, बोले आप दूसरा भी ओपिनियन ले लो, आपको ये लग रहा है कि भी आपके डॉक्टर ने सही सब मेडिसिन्स का उपयोग नहीं किया और वह ये राय आपको दे रहे हैं, तो दूसरे कोई साइकेट्रिस्ट के पास भी जाओ, वह भी समझता है कि ये सब दवाइयों का प्रयोग किया गया है।
हम्म। इसमें क्या होता है, जैसे हमने ड्रग्स की जब दवाइयाँ ली तो हमें पता चला कि केमिकल इम्बैलेंस था, तो वो बैलेंस करने के लिए उसको कंप्लीट करते हैं, दवाई ली जाती है।
हम्म।
इसमें जो इलेक्ट्रिकल कन्वर्जन्स है, इसमें क्या होता है, क्या चेंज आता है?
हाँ, ऐसा तो, तो मैं एक्सेप्ट करूंगा एक बात भी 100% पता नहीं, परंतु फिर भी इसमें जो दो बातें होती है कि भी केमिकल्स में भी परिवर्तन आता है, और दूसरा एक जो फायदा होता है कि कुछ जो उनकी नेगेटिव मेमोरीज है ना, वो व्यक्ति भूल जाता है।
हम्म। ओह,
स्ट्रेस की memory, certain traumas, abuse, something no which might have triggered, कि जिसको व्यक्ति भूलता है और उसके कारण भी इम्प्रूवमेंट होता है। इसकी अगर हिस्ट्री को हम देखें ना, तो ईसीटी की शुरुआत वास्तव में पागल पेशेंटों के लिए हुई।
यही मैं उस पर आने वाली थी कि क्या depression leads to madness also at times?
It can, और वायलेंट हो या तो वो ज़्यादा समय रहे, हमने आगे डिस्कस भी किया था कि डिप्रेसिव साइकोसिस होता है, तो वो डिप्रेसिव साइकोसिस में मैडनेस होगा।
हाँ, वायलेंट जब हो जाता है तो। हम्म। हम्म।
मैं एक दूसरा पॉइंट यहाँ बता रहा हूँ कि जो शुरुआत हुई ईसीटी की वो सिजोफ्रेनिया के पेशेंट्स के लिए हुई, ये जो पागलपन के पेशेंट्स हैं उनके लिए हुई, परंतु फिर कभी-कभी depression के पेशेंट को भी दिया गया और देखा कि सबसे फायदा इनको हो रहा है, पेशेंट एकदम नॉर्मल हो रहे हैं, और इवन मिरेकल्स हो सकता है कि जिस पेशेंट को आपने एक साल तक दवाइयाँ दी, अलग-अलग दवाइयाँ डॉक्टरों ने प्रयोग किया लेकिन वो ठीक नहीं हो रहा है, और उसको आपने 4 ईसीटी दिए, एकदम मिरेकुलस, एकदम वो नॉर्मल हो गया।
हम्म। हम्म। डीप depression में जो गए हुए लोग।
या तो जिनको आवश्यकता है कि भी उसके सुसाइडल थॉट्स एकदम खत्म हो गए, जैसे लगा जादू हो गया।
हम्म।
तो रेयर किस्सों में अब ये जजमेंट लेना चाहिए कि भी कहाँ पर आवश्यकता है, तो देने में हर्जा नहीं।
हम्म, क्योंकि कहीं ना कहीं आपने कहा कि बैड मेमोरीज़ को सप्रेस कर देता है, निगेट कर देता है, डिलीट कर पाता है।
हम्म, हम्म।
अगर कोई हम मेमोरी में जाके उन मेमोरी, अपनी मेमोरी बॉक्स में जाके उन बैड मेमोरीज़ को डिलीट कर पाएँ, इससे अच्छा और कोई तरीका नहीं हो सकता।
और कुछ
लेकिन आई थिंक एक और इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट जो है वो है साइकोथेरेपी।
हाँ बिल्कुल, हाँ।
बिल्कुल, विचारों का जो जनरेट, जो बेसिक, अ, अगर हम कहें कि जहाँ से जन्मे वहीं, वहीं अगर हम वहीं रोक लगा दें, वहीं बदलाव ले आए, तो वो हमारा आपके साथ और आपके साथ ज़रूर उस पर डिटेल में और डीप जाने की ज़रूरत है कि क्या होगा वहाँ पे।
हम्म, तो बेस्ट है।
लेकिन अभी समय कम है तो थोड़ा सा जल्दी से शुरू में पूछ लेते हैं कि एग्जैक्टली साइकोथेरेपी में किया क्या जाता है।
अच्छा, अलग-अलग प्रकार की साइकोथेरेपी है वास्तव में।
जो शुरुआत हुई आज तक भी कहीं इस नाम को जानते हैं, जिसको कहा साइको एनालिसिस, कि सिगमंड फ्रॉइड ने इसकी शुरुआत की और वो सारी उसकी थियरी है कि जिसमें बचपन में उनका यह सोचना था कि भी कई ऐसी बातें हैं कि जो बड़े होने के बाद आपको बीमार करती है, जिसको कहेंगे चाइल्डहुड कॉन्फ्लिक्ट्स।
हम्म। हम्म।
नहीं, उनकी अपनी एक सारी पर्सनालिटी की थियरी है, तो फ्रॉइडियन थियरी थी। फिर उसमें भी बदलाव आया, युंग ने उसमें परिवर्तन करके एनालिटिक साइकोलॉजी नाम दिया उसका। और भी कई एक्सपर्ट्स आए जिन्होंने वो जो थेरेपी थी उसमें कुछ कुछ चेंज करते लाए। फिर एक जो दूसरी थेरेपी प्रीडोमिनेंटली यूज होती है जिसको कहा बिहेवियरल थेरेपी, कि हमारे बिहेवियर में जो व्यवहार है उसमें परिवर्तन लाना उनको सिखाया गया, कि जो भी कुछ हद तक इफेक्टिव होती थी। और अभी वर्तमान में एक बहुत ही अच्छी थेरेपी है जिसको कहा है बिहेवियर कॉग्निटिव थेरेपी। कॉग्निशन मतलब कि अपने विचारों में परिवर्तन लाना, क्योंकि विचारों में मूड है और ये जो मूल कारण है वो मूल कारण को बचपन से ज़्यादा संबंध नहीं।
हम्म।
अगर हम अपने विचारों को चेंज कर सके तो उन मूल कारण को भी दूर कर सकेंगे। प्रयोग भी हुए हैं कि ये कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी काफ़ी इफेक्टिव है।
तो डॉक्टर साहब बिल्कुल बात यही सामने आती है कि जो अभी तक हमने बात की सिस्टर शिवानी, इनफैक्ट चलते चलते कुछ आपसे हम बात ज़रूर करना चाहेंगे ये कि विचारों में परिवर्तन, डॉक्टर साहब ने कहा वो सबसे इम्पोर्टेंट और बहुत महत्वपूर्ण होती जा रही है, उसमें Meditation किस तरह से हेल्प कर सकती है, पूरा जो हमारा पूरा सोच
पूरी तरह से शायद, है ना। Meditation, Meditation में भी अलग प्रकार होती है ना, जैसे आजकल बहुत सारी Meditation हम देखते हैं, तो कई Meditation टेक्निक्स होती हैं जो बॉडी के ऊपर फोकस्ड हैं, ब्रीदिंग टेक्निक पर, एंड कोई आसन को भी योगा कहते हैं। लेकिन Raj Yoga meditation at least specifically it deals only with the mind. तो हाँ, only with the mind, and फिर माइंड थॉट्स चेंज होंगी तो एटीट्यूड अपने आप चेंज हो जाता है।
थॉट्स।
तो Raj Yoga meditation brings about an attitudinal change. You know, it's not focused on breathing और फिजिकल पोस्चर, वो पूरी तरह से मन और संकल्पों के ऊपर केंद्रित है। तो इसलिए उससे जो परिवर्तन हम लाना चाहें हम अपने विचारों में ला सकते हैं।
बिल्कुल, तो साइकोथेरेपी एक वो थेरेपी है जो कहीं ना कहीं पूरे बदलाव की तरफ, सिर्फ Depression से पीड़ित व्यक्तियों के लिए ही नहीं, मुझे लगता है हम में से हर व्यक्ति के लिए बहुत ज़्यादा, मुझे लगता है हम में से हर एक को, मुझे तो होगा ही, इतनी सारी बातें मैं समझ रही हूँ, तो ये हम जो है अपना सकते हैं और इसके बारे में डिटेल में आने वाली कड़ियों में हम ज़रूर बात करेंगे।
या तो जिनको मामूली Depression भी हमें
डॉक्टर गिरीश पटेल और सिस्टर शिवानी, बहुत बहुत शुक्रिया इस पूरी परिचर्चा के लिए। आज जो हमने जाना कि कितना इम्पॉर्टेंट है मेडिसिन लेना और उसके अलावा जो आपने ईसीटी के बारे में बताया कि वो इलेक्ट्रिक शॉक्स न रह के डिफरेंट तरीके से दिया जाने लग गया और कितना कई बार यूज़फुल हो जाता है। Thank you so much.
जी हाँ, बहुत सी बातें आपके पास भी होंगी। आप भी ये जानना चाह रहे होंगे कि किस तरह से साइकोथेरेपी को हम अपनी ज़िंदगी में भी अपना सकते हैं, किस तरह से मन से या अपने आप से ख़ुद बातें करके, क्या ये संभव है कि हम अपना ही एनालिसिस करके अपनी ही प्रॉब्लम को खुद सॉल्व कर पाएँ? हो सकता है ये पॉसिबल हो। आने वाली कड़ियों में इन्हें ज़रूर तलाशेंगे। अगर आपके पास कोई सवाल है, कोई ऐसी बात है जो आप हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं, आपका स्वागत है। आप हमें फ़ोन पर या ईमेल द्वारा संपर्क कर सकते हैं।
If you wish to discuss your problem or have a question to ask or want to know your nearest Rajyoga Meditation Center, call us on 099 99 744 555.
इसके साथ ही अब वक्त है आपसे विदा लेने का, लेकिन इसी दुआ के साथ, इसी उम्मीद के साथ कि Awakening विद BrahmaKumaris में एक बार फिर खुद को तलाशने का ये प्रयास जारी रखेंगे। अब दीजिए इजाज़त। नमस्कार।
Om Shanti Om. I'm a peaceful soul. Om Shanti Om. I'm a peaceful soul. ये ध्वनि मंगल ध्वनि है। Om Shanti Om. This sound is a sacred sound. Om Shanti Om. Om Shanti Om. I'm a peaceful soul. Om Shanti Om.